तो दोस्तों आज का ये खूबसूरत सा Design बनाने के लिए आपको किसी भी मैचिंग कपड़े की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि इस Design का जो लुक है सेम ही कपड़े से बहुत ही खूबसूरत आने वाला है। तो इस Design को बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको ज़रूरत होगी एक और पट्टी की, जिसकी चौड़ाई दोस्तों हमने डेढ़ इंच ली हुई है और लंबाई थोड़ी अधिक ली हुई है। इसके बाद दोस्तों आपको ज़रूरत होगी एक सीधी पट्टी की। दोस्तों इस सीधी पट्टी की जो चौड़ाई रहेगी वो रहेगी पाँच इंच और इसे आप प्रेस से डबल फोल्ड कर लेंगे और डबल फोल्ड करने के बाद में दोस्तों लंबाई आपको इसकी भी अधिक से अधिक ले लेनी होगी। इसके बाद दोस्तों आपको अपनी कुर्ती की जो कटिंग की हुई है उसमें पेपर फ्यूजिंग चिपकानी है, देखिए इस तरीके से बीच सेंटर में। और इसी तरह के और भी ज़्यादा खूबसूरत खूबसूरत Design देखने के लिए आप हमें हमारी Website पर फॉलो कर सकते हैं, जिसका नाम है W W W dot Rup fashion point dot com, जहां पर आपको बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत ब्लाउज़ के डिज़ाइंस और कुर्ती के डिज़ाइंस देखने को मिलेंगे। इसके बाद दोस्तों आप इसे इस तरीके से डबल फोल्ड कर लें और फोल्ड करने के बाद में अपने Neck की ब्रॉडनेस का और लंबाई का निशान लगाएं, जैसे हम लगा रहे हैं। दोस्तों हम अपने Neck की जो ब्रॉडनेस रखेंगे वो रखेंगे सेवन इंच, तो सेवन इंच का जो हाफ होगा वो होगा थ्री एंड हाफ। आप अपने हिसाब से ब्रॉडनेस सेट कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से जो लंबाई नापेंगे नीचे तक डायरेक्ट वो नापेंगे थर्टीन इंच, मतलब कि तेरह इंच। नापने के बाद दोस्तों देखिए जो हमने ये निशान लगाया है, अब हम क्या करेंगे, ऊपर वाले ही निशान से एक अपने Neck की लंबाई का निशान लगाएंगे, जो कि हमारे Neck की लंबाई फिक्स रहेगी, वो रहेगी सिक्स पॉइंट फाइव इंच, मतलब कि साढ़े छः। ये साढ़े छः पर निशान लगाने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से सेफ देनी है। कैसे देनी है देखिए, बीच में क्वार्टर इंच की गैपिंग रहेगी। कैसे रहेगी, इस तरीके से। पहले तो आप इसे हल्का सा गोलाई दे दें और गोलाई देने के बाद में क्वार्टर इंच के गैप से आपको इसको काटना है, मतलब बीच में जो गैपिंग आएगी टोटल क्वार्टर इंच की आए, इस हिसाब से आपको निशान लगाना है। ये हम अपने निशान पे आ गए। इसके बाद हम यहाँ से इसकी इस तरीके से सेफ दे देंगे। ये सेफ दे दी। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे सेम निशान पर। यहाँ से आपको दोस्तों ध्यान से गोल काटना है बिल्कुल। तो देखिए दोस्तों ये हमारी Neck की जो कटिंग है वो कुछ इस प्रकार से हो गई है। दोस्तों ये Neck Design बनाने के लिए आपको सबसे पहले अपनी इस सीधी वाली पट्टी का यूज़ करना होगा। तो कैसे करेंगे दोस्तों, ये जो हमने डबल फोल्ड की हुई है, इस डबल फोल्ड पे हम यहाँ पर इस तरीके से सिलाई मारेंगे जिससे कि ये बंद हो जाए।
तो दोस्तों ये हमारी सिलाई लग गई है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसमें डालनी है आपको गैदर्स। तो किस प्रकार से गैदर्स डालेंगे देखिए। गैदर्स डालने के लिए दोस्तों जैसे अभी आपने ये सिलाई लगाई थी, इसी सिलाई के बराबर में अंदर की तरफ आपको सिलाई लगानी है। तो कैसे लगाएंगे देखिए, यहाँ पर रखने के बाद में आपको इस उंगली का यूज़ करना है और एक इसका। कैसे, ये जो मार्जिन आपकी मशीन के अंदर की तरफ निकल रहा है इसे आप इस तरीके से सुकोड़ देंगे ऐसे। ये देखिए हमने आपस में अपना सारा कपड़ा इस तरीके से इकट्ठा कर दिया और इकट्ठा करने के बाद में देखिए बहुत ही खूबसूरत हमारी यहाँ पर इस तरीके से गैदर्स पड़ती आ रही हैं। इसी तरीके से हम अपनी पूरी पट्टी पर गैदर्स डालेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारी बहुत ही फिनिशिंग के साथ गैदर्स जो है पड़ गई हैं। इसके बाद दोस्तों आपको ले लेना है अपना नेक जो आपने कटिंग किया था, इस पर अपनी फ्रिल को कैसे सेट करना है देखिए। फ्रिल को इस प्रकार से हम नेक के बराबर में रखेंगे और क्वार्टर इंच का मार्जिन लेते हुए इसे पूरी गोलाई में ऊपर से नीचे तक सिलाई से अटैच करेंगे। एक्स्ट्रा पट्टी को अब हम यहाँ से इस तरीके से कट कर देंगे। और देखिए दोस्तों कितनी फिनिशिंग के साथ हमने अपनी पट्टी को जो है इस तरीके से अटैच कर लिया है। इसके बाद दोस्तों आपको ले लेनी होगी अपनी औरेब वाली पट्टी। औरेब वाली पट्टी को कैसे यूज़ करेंगे देखिए, नेक को इस तरीके से उल्टा करेंगे और उल्टा करने के बाद में जो देखिए ये सिलाई लगी जो दिख रही है, इस सिलाई के ही ऊपर आपको सिलाई लगानी है पट्टी को इस प्रकार से रखते हुए। तो दोस्तों ये देखिए और ये पट्टी भी हमारी बिल्कुल गोलाई में इस तरीके से अटैच हो गई है। अब हम इसको सीधा करेंगे और सीधा करने के बाद में और ये पट्टी को ऊपर की तरफ इस तरीके से फोल्ड करेंगे, देखिए ऐसे करके नीचे से लेकर ऊपर तक पूरी गोलाई में हम इसे सेट कर देंगे।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने अपनी पूरी ही पट्टी को इस प्रकार से गोलाई में सेट कर दिया है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, इसके बीच में एक कपड़ा लेके लगाना है। तो कैसे लगाएंगे देखिए हम बताते हैं आपको। तो दोस्तों ये हमने अपनी एक पट्टी ले ली है जिसको हम इस तरीके से अपने नेक के नीचे सेट करेंगे। यहाँ पर इस तरीके से हम इसको सेट करेंगे, बिल्कुल मिलाते हुए अपनी पट्टी को एक दूसरे से, और सिलाई लगाकर इसको अटैच कर देंगे। तो देखिए दोस्तों, पट्टी लगाने के बाद में हमने यहाँ पर बीच में कुछ बटन भी लगा दिए हैं, जिनकी वजह से हमारे पूरे नेक का लुक देखिए बहुत ही खूबसूरत आ गया है। उम्मीद करता हूँ ये Neck Design आपको भी काफ़ी पसंद आया होगा और आप इसे अपने लिए भी एक बार ट्राई ज़रूर करेंगे। इसी के साथ दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लें और घंटी के आइकन को क्लिक ज़रूर कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। दोस्तों, अगर किसी कारण से नोटिफिकेशन नहीं मिल पाती है तो आप हमें हमारी Website पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका नाम है W W W dot Rup Fashion point dot com.